क्या है इलेक्टोरल बॉन्ड? इसे लेकर क्यों है इतना विवाद? cji चंद्रचूड़ ने मोदी सरकार से इस पर कौन से सवाल पूछे? चुनावी बॉन्ड कौन खरीद सकता है? इसका क्या होता है?
किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था का केंद्र बिंदु वहां का रहने वाला नागरिक होता है और इस व्यवस्था को आकार देने का काम राजनैतिक दल करते हैं। इस व्यवस्था के चलते राजनीतिक दल बेहतर शासन के लिए कड़ी का काम करते हैं। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि ये सभी राजनीतिक दल चुनाव आते आते अपनी पोलिटिकल कैंपेनिंग के लिए वोट मांगने के लिए जो तमाम पोस्टर्स, होर्डिंग्स छपवाती हैं, चुनावी रैली आयोजित करती है, उसके लिए पैसा कहां से आता है? तो जवाब है इलेक्टोरल बॉन्ड। ये शब्द सुनने में किसी टेक्निकल टर्म की तरह साउंड करता है ना, लेकिन आजकल इसे लेकर देश की सर्वोच्च न्यायालय सुप्रीम कोर्ट तक में घमासान मचा हुआ है। नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना The News15 मेरे यानी आकांक्षा के साथ। पिछले कुछ दिनों से इलेक्टोरल बॉन्ड या चुनावी बॉन्ड का नाम काफी शोर मचा रहा है। विपक्षी पार्टी भी इसे लेकर चुप्पी साध चुकी है और सत्ताधारी पार्टी ने भी खामोशी की चादर ओढ़ रखी है। रही बात सुप्रीम कोर्ट की, तो कोर्ट ने जरूर इलेक्टोरल बॉन्ड पर संवैधानिक जजों की बेंच बुलाकर 31 अक्टूबर से सुनवाई शुरू कर रखी है, जिसमें भारत के मुख्य न्यायाधीश justice D Y Chandrachud, justice Sanjiv Khanna, justice B R Gavai, justice J B Pardiwala और जस्टिस मनोज मिश्रा मुख्य रूप से मौजूद हैं। बड़ी बात यह है कि ये बहस 1 नवंबर को भी जारी रही। याचिका करने वालों ने बहुत कुछ कहा, सरकार ने भी बहुत कुछ कहा और ये सब सुन सुनकर जजों ने भी अपनी राय रखी। इस पूरी बहस पर बात करेंगे, लेकिन उसके पहले इलेक्टोरल बॉन्ड को समझना आप सभी के लिए बेहद जरूरी है। तो चलिए पहले इस पर बात कर लेते हैं। तो सुनिए, राजनीतिक पार्टियों को चंदा देने का ये साधन सबसे पहले साल 2018 में इंट्रोड्यूस हुआ, जिसके बाद से तब से लेकर अब तक ये राजनीतिक पार्टियों का चुनाव के दौरान फंडिंग का जरिया बन चुका है। अब आपको तो पता ही है कि किसी भी उपक्रम की तरह पार्टियों को चलाने के लिए भी पैसों की बहुत जरूरत होती है। कार्यालय के काम, अपनी नीतियों का प्रचार और नेताओं द्वारा जनसंपर्क तभी हो सकता है जब आपके पास इसके लिए पैसा हो। जाहिर है भारत एक लोकतांत्रिक देश है, इसलिए भारत का कानून आपको ये हक देता है कि आप एक राजनीतिक दल बनाएं, उसका रजिस्ट्रेशन बाकायदा करवाएं और इसके लिए चंदा इकट्ठा करें। इन सभी व्यवस्था से खुलकर चंदा लेने में ना कोई नैतिक समस्या आएगी और ना ही कोई कानूनी दांव पेच। अब आप कहेंगे कि जब ये सब व्यवस्था इतनी सही तरीके से चल रही है तो दिक्कत कहां आ रही है? दरअसल बात यह है कि 8 साल से ये मामला सुप्रीम कोर्ट में लंबित पड़ा है, इसलिए माना जा रहा है कि ऐसी स्थिति में सुप्रीम कोर्ट के फैसले का पूरा-पूरा असर 2024 में लोकसभा चुनाव पर पड़ेगा। बीती 30 अक्टूबर को केंद्र सरकार ने कहा कि वोटर यानी देश की जनता को ये जानने का अधिकार नहीं है कि किसी भी राजनीतिक दलों को मिल रहा पैसा कहां से आ रहा है। जहां एक तरफ केंद्र सरकार की ये दलील है कि इलेक्टोरल बॉन्ड से मिल रहे पैसों की गोपनीयता नहीं रखने से काले धन को बढ़ावा मिलेगा, तो वहीं दूसरी तरफ इस पर cji चंद्रचूड़ ने कहा कि हम दुरुपयोग की बात नहीं, स्कीम की सक्षमता की बात कर रहे हैं। अपनी बात रखते हुए चंद्रचूड़ जी ने कहा कि जांच एजेंसियों के लिए गोपनीयता नहीं है। चुनावी बॉन्ड योजना के मौजूदा प्रावधानों के तहत एक कंपनी को यह दिखाना होगा कि उसने कुल मिलाकर कितना राजनीतिक चंदा दिया है। इसके साथ ही ये राशि कंपनी के बैलेंस शीट में भी बाकायदा दिखाई देगी। इसलिए व्यापक अर्थ में कोई भी पार्टी ये जान जाएगी कि उसे कंपनी से कितना डोनेशन अमाउंट मिला है। लेकिन बड़ी बात यह है कि चुनावी बॉन्ड योजना सिर्फ चुनाव सुधार या राजनीतिक चंदे तक सीमित मसला नहीं है। भारत में राजनीतिक दलों या सरकार या बड़े-बड़े उद्योगपतियों के बीच साठगांठ के आरोप दशकों से चले आ रहे हैं और इस नजरिए से इलेक्टोरल बॉन्ड स्कीम का संबंध लोकतांत्रिक व्यवस्था की सरलता और पारदर्शिता के साथ ही सरकार और राजनीतिक दलों की जवाबदेही से भी जुड़ा है। और इसका तो मकसद ही राजनीतिक वित्त पोषण में पारदर्शिता लाना बताया गया था। हालांकि इसी पारदर्शिता को लेकर कई गंभीर सवाल अब उठने लगे हैं और इसी वजह से स्कीम की वैधता को चुनौती दी गई है। वो बात अलग है कि जब से चुनावी बॉन्ड शुरू हुआ है, राजनीतिक चंदे में बेतहाशा इजाफा देखने को मिल रहा है। खैर, आपका इस पूरे इलेक्टोरल बॉन्ड की प्रक्रिया को लेकर क्या ख्याल है? क्या आपको भी लगता है कि राजनीतिक चंदा देने वाली कंपनियों या किसी संस्थान का नाम गोपनीय रखने की जरूरत है? तो बिना देरी किए फोन उठाएं और झटपट अपनी राय हमें कमेंट सेशन बॉक्स में जरूर भेज दें और देखते रहें The News15.